आपके घर में कोई फंक्शन हो, फेस्टिवल हो या गेस्ट आए हुए हों, इस बहुत ही स्वादिष्ट Veg Thali की रेसिपी को आप मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। ऐसा मैं आपके साथ एक ट्रिक शेयर करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले ना यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए हैं, इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। यहाँ पे मैं विनेगर वाले प्याज, जो सिरके वाले प्याज जो रेस्टोरेंट मिलते हैं ना, वही बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक जार में डाल दिया है और इसमें आपको डाल देना है विनेगर यानी कि सिरका। यहाँ पे देखिए आधे से ज़्यादा मैंने डाल दिया। इसे हम कवर करके थोड़ा सा हिला देंगे ताकि सारे प्याज में अच्छे से लग जाए। और इसको अब आपको साइड में रख देना है। इतने में जो आपका प्याज है ना बहुत ही अच्छे से इसका कलर आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पे लिया है चार चम्मच चावल। आप ऐसा चावल लीजिए, बासमती चावल का यूज़ ना करें। और इसको हम धो के अच्छी तरह से दो से तीन बार धो देंगे और इसे आपको भिगोने के लिए छोड़ देना है कम से कम बीस से पच्चीस मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैं खीर बना रही हूँ, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर दूध। यहाँ पे देखिए गाय का दूध मैंने लिया है, आप चाहें तो फुल क्रीम मिल्क ले सकते हैं, उसमें बहुत बढ़िया खीर बनती है। और यहाँ पे ना मैं कुकर में बनाने वाली हूँ, इससे क्या होगा कि खीर जो है ना बहुत ही जल्दी इंस्टेंट बन जाएगी, बहुत ज़्यादा देर तक आपको पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ दूध को मैंने एक बार बॉईल कर लिया था अच्छे से, फ्रिज में रखा हुआ था, ये ठंडा हो गया। तो इसमें से मैंने थोड़ा सा दूध निकाल लिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि मैंने यहाँ पे नॉर्मल गाय का दूध का यूज़ किया है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर तीन चम्मच के लगभग। इससे क्या होगा ना, दूध का जो फैट कंटेंट है वो बढ़ जाएगा, तो जो हमारी खीर है बहुत ज़्यादा रबड़ीदार बनेगी। यहाँ पे अच्छी तरह से ना मैं इसको चावल को मसल लूँगी, भीग जाता है ना अच्छे से, तो इसको आप आसानी से टुकड़ों में तोड़ सकते हैं या फिर आप टुकड़े वाले चावल ले लीजिए। तो यहाँ पे देखिए जो दूध है बहुत अच्छे से बॉईल हो गया है, दस मिनट के लिए मैंने अच्छे से पका लिया है। तो इसमें अब हम डाल देंगे मिल्क पाउडर का जो हमने घोल बनाया है ना, इसको आपको डाल देना है। इससे ना इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाएगा और बिल्कुल मावे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कंडेंस मिल्क वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद ना मैंने यहाँ पे चावल को डाल दिया है। चावल को डालते हुए स्किप हो गया डालते इसमें वीडियो, लेकिन यहाँ पे मैंने पूरा चावल डाल दिया है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको इसे अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है। दूध अच्छे से बॉईल हो तब आपको चावल डालना है। यहाँ पे मैं दो मुट्ठी भर के मखाना डाल लूँ, इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा और जो खीर बनेगी ना वो भी बहुत ही मलाईदार और क्रीमी बनेगी। तो यहाँ पे हम लीड से कवर कर देंगे। आप किसी भी प्रेशर कुकर में इसे बना सकते हैं, बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है। यहाँ पे हाई फ्लेम करके बस इतना ही पकाए ना कि आपको लग जाए कि यहाँ पे सीटी आने वाली है। जैसे ही सीटी आने वाली लगे आपको कि आवाज़ आने वाला है, तब आप इसको फ्लेम को लो कर दीजिए, नहीं तो दूध जो है ना वो सब बाहर निकल जाता है। अब मैंने यहाँ पे सब्जी बनाने के लिए ले लिया है प्याज और टमाटर। तो यहाँ पे इसकी क्वांटिटी मैंने ज़्यादा रखी है क्योंकि इससे हम दो सब्जी बनाने वाले हैं, लेकिन हम जो इसकी ग्रेवी हो एक बार ही बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे प्याज को कट कर दिया है और इसको इस तरीके से आपको फाइन ग्राइंड कर देना है। यहाँ पे देखिए सीटी निकलने वाली है, तो मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है ताकि जो दूध है ना वो बाहर ना निकले। और यहाँ पे आप लो फ्लेम करके चार से पाँच सीटी लगा लीजिए, इतने में जो खीर है ना बहुत अच्छे से पक जाती है। तो यहाँ पे मैंने चार सीटी लगा ली है, गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ करके इसे मैं उतार लूँगी। सेम यहाँ मैंने एक दूसरा पैन ले लिया है, इसमें घी डाला है। यहाँ पे मैंने लिया है कुछ ड्राई फ्रूट्स।
यहाँ पे ये बिल्कुल ऑप्शनल है इस पार्ट को करना, अगर आप चाहें तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। डायरेक्ट आप ड्राई फ्रूट्स को कट करके खीर में ही डाल दीजिए, जब आपने मखाने डाले हैं तब आप सीटी लगा लीजिए। तो यहाँ पे मैं हल्का रोस्ट करके डाल रही हूँ, इससे ना इसका लुक और टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए प्रेशर रिलीज हो गया है तो मैंने इसे ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे जो चावल है बहुत अच्छे से पक गए हैं, यहाँ पे देखिए। लेकिन अब आपको गैस को ऑन कर देना है और इसे आपको 15 से 20 मिनट के लिए ना इसे आप पकने दीजिए। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें। तो यहाँ पे हम ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। यहाँ पे आपको डालना है इलायची का पाउडर, आप चाहें तो जो ग्रीन वाली इलायची होता है उसको भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा केसर भिगो के रखा है, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। यहाँ पे हम मिक्स कर देंगे और यहाँ पे आप लो मीडियम फ्लेम करके इसे आप तब तक पकाइए जब तक कि अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पे हल्का से गाढ़ा हो गया है, मैंने 20 मिनट के लिए पका लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चीनी, वन फोर्थ कप मैंने डाला है। चीनी की जो क्वांटिटी है ना आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 10 मिनट और पकाएंगे ना तो आपकी खीर ऐसे गाढ़ी सी हो जाएगी। इतने गाढ़ी होने तक आपको इसे पका लेना है। तो इस स्टेज पे आए ना तो गैस की फ्लेम को आप ऑफ कर दीजिए, इससे ज़्यादा आप गाढ़ा ना करें क्योंकि ठंडा होने के बाद ना ये और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो अब हम सब्जी के लिए मैंने यहाँ पे लिया खड़े मसाले, काली मिर्च, तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, यहाँ पे मैंने ढाई लिया हुआ है, लौंग लिया हुआ है। तो इसमें से मैं थोड़ा निकाल ली हूँ जिसे मैं चावल में यूज़ करने वाली हूँ, और मैंने लाल मिर्च लिया हुआ है। तो यहाँ पे मसाले आपको लेना है, इससे अच्छा टेस्ट आता है सब्जी का। तो यहाँ पे अब हम मटर पनीर बनाएंगे। तो मैंने यहाँ दोनों सब्जियों के लिए ग्रेवी बना रही हूँ, यानी मसाला भून रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने तेल डाल दिया है। बहुत कम तेल में इस सब्जी को बनाएंगे। तेल को आपको अच्छे तरह से गर्म करने देना है। इसके बाद आपको जीरा डाल देना है। जीरे को अच्छे से आपको क्रैकल होने देना है। जीरा की भी क्वांटिटी आप दो सब्जियों के हिसाब से आप रखें, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें डाल रही हूँ। यहाँ पे सब खड़े मसाले को डाल देंगे। लो मीडियम फ्लेम पे इसको हल्का सा भून लेंगे। जब इसका कलर चेंज हो जाए तो आपको यहाँ पे प्याज को डाल देना है। तो यहाँ पे कुकर में बहुत ही आसानी से और जल्दी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे आपको इसे अच्छी तरह से भून लेना है। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर सकते हैं। तो जब तक ये भून रही है तब तक मैंने यहाँ पे लिया है मिर्च, लहसुन और यहाँ पे थोड़ा सा हम अदरक डालेंगे। लहसुन की क्वांटिटी आप 8 से 10 रखें। यहाँ पे अदरक भी डाल देंगे, इससे अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको ग्राइंड कर लेंगे। इसके बाद आपको टमाटर को भी ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे मैंने 3 बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं जो कि दो सब्जियों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो यहाँ पे आपको इसको भी बहुत ही अच्छे से ग्राइंड करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए जो प्याज है ना मैंने अच्छी तरह से भून लिया है, इसमें से ऑयल जो है सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे अब आपको ऐड कर देना है लहसुन, मिर्च और अदरक के पेस्ट को, और यहाँ पे भी आपको मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि जो इसका कच्चापन होता है वो ख़त्म ना हो जाए। इसके बाद आप डाल दीजिए हल्दी का पाउडर 1 चम्मच, यहाँ पे 2 चम्मच हम धनिया पाउडर डाल देंगे। इसके साथ ही तीखेपन के लिए यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे रखें। तो यहाँ पे मैं 2 चम्मच के लगभग यहाँ पे नमक डाल रही हूँ, आगे हम एडजस्ट कर लेंगे जितना हमें चाहिए होगा। यहाँ पे थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ, Kashmiri red chilli powder add कर देंगे, इससे बहुत अच्छा कलर आ जाता है सब्जी में। यहाँ पे इसको भी अच्छी तरह से भून लीजिए। तो यहाँ पे ना मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी।
इससे क्या होगा, जो मसाले जलेंगे नहीं और इसको आपको इसे अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि जब तक मसाले आपके भून ना जाए। इसके बाद आपको यहाँ पे टमाटर की प्यूरी को डाल देना है। तो यहाँ पे अब आपको इसे अच्छी तरह से पकाना है। तो यहाँ पे आप लो फ्लेम करके इसे चाहे तो ओपन या फिर ढक के इसे आप छोड़ दीजिए जब तक कि मसाले अच्छे से भून ना जाए। तब तक हमने सूखी सब्जी के लिए मैंने शिमला मिर्च, भिंडी, बीन्स और गोभी ले लिया है। यहाँ पे एक गाजर लिया हुआ है। यहाँ पे पूरी गोभी हम यूज नहीं करने वाले हैं। तो यहाँ पे जो भी सब्जी आपको पसंद हो, जो आप डालना चाहते हैं मिक्स वेज में, वो आप डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च, बीन्स को सबको ऐसे लंबे लंबे स्लाइस में कट किया है। गोभी जो है पूरा यूज नहीं किया, आधा मैंने यहाँ पे बचा लिया है। तो यहाँ पे इस सब्जी को भी चेक कर लेंगे। बीच बीच में ना आपको यहाँ पे मसाले को चलाते रहना है ताकि जले नहीं। तो यहाँ पे कुछ देर पकाने के बाद ना देखिए जो टमाटर है इसमें अच्छे से पक गया है। तो अब आपको इसमें ऐड कर देना है काजू। तो यहाँ पे मैंने 20 काजू को ना पानी में भिगो के रख लिया था शुरू में ही, उसको मैंने यहाँ पे ग्राइंड किया है। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आ जाता है सब्जी का। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी फेस्टिवल में या फिर गेस्ट वगैरह आ रहे हैं तो आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही अच्छी क्रीमी ये पनीर बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे हमने मिक्स कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे क्रीम को भी यूज कर सकते हैं। जब अच्छी तरह से ये भून जाए ना तो इसमें से आपको इतने तीन चम्मच के लगभग मसाले को मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ, जिसे हम आगे सब्जी में यूज करने वाले हैं। पनीर के लिए आपको यहाँ पे क्वांटिटी जो मसाले की रखनी है वो ज़्यादा रखनी है, सूखी सब्जी के लिए आपको कम निकालना है। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो कप भर के फ्रोजन मटर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। अगर फ्रेश मटर का जो सीज़न चल रहा है तो आप यहाँ पे फ्रेश मटर यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे दो मिनट के लिए आप इसे भून लीजिए। इसके बाद ना अब आपको इसमें ऐड करना है पानी। तो यहाँ पे आप चाहें तो गुनगुना पानी ऐड कर सकते हैं या फिर नॉर्मल पानी भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको पानी डाल के इसे मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा पानी ना भरें। यहाँ पे आपको इसे अच्छे तरह से बॉयल आने देना है। एक बॉयल जब इसमें आ जाए तो यहाँ पे आपको कटा हुआ पनीर डालना है। पनीर की क्वांटिटी है आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने 300 ग्राम पनीर डाला है। यहाँ पे हम नमक को एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि शुरू में हमने कम नमक डाला था। आप यहाँ पे एक बार टेस्ट कर सकते हैं मसाले को, उसके हिसाब से आप यहाँ पे नमक डाल सकते हैं।
और हाई फ्लेम पे हम दो से तीन सीटी लगा लेंगे। इतने में सब्ज़ी आपकी बहुत अच्छे से पक जाती है। तो यहाँ पे मैंने लिया है वन फोर्थ कप मूंग की दाल और वन फोर्थ कप ही मैंने यहाँ पे अरहर की दाल ली है। इसे एक बार आप अच्छे से चुन लीजिए और इसको आपको ना अच्छी तरह से तीन से चार बार अच्छी तरह से मल के धो लेना है। इसके बाद आप इसे कुकर में डाल दीजिए। आप चाहें तो इसे भिगो के भी रख सकते हैं, पर बिना भिगोए भी आप इस दाल को बना सकते हैं। तो यहाँ पे इतने दाल के लिए आपको डालना है ढाई कप पानी, बिल्कुल परफेक्ट है क्योंकि हमने आधा कप यहाँ पे दाल यूज किया है, उसका फाइव गुना हमने पानी डाला है। यहाँ पे हल्दी का पाउडर डाल देंगे, इसके साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है आपको। और यहाँ पे डालना है थोड़ा सा घी। इससे ना इस दाल का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करेगा। लीड से कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पे आपको दो सीटी लगानी है। तो यहाँ पे देखिए जो पनीर है वो भी हमारा जो मटर पनीर है वो भी बन गया है। यहाँ पे आप दो सीटी लगाएं, इससे ज़्यादा आप ना लगाएं, नहीं तो जो मटर है ना वो ज़्यादा ही गल जाते हैं। तो हाई फ्लेम पे पका लेना है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही डिलीशियस हमारा मटर पनीर बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे इसका कलर और टेक्सचर दे सकते हैं, बहुत अच्छे से बन गया है। इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया।
आप चाहें तो गरम मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं, पर शुरू में हमने गरम मसाला डाला है तो इसमें और ज़्यादा हम ऐड नहीं करेंगे, इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इसको अब आपको साइड में रख देना है। यहाँ पे दाल में भी मैंने दो सीटी लगा लिया था। अरहर की दाल को पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इस तरीके से आपकी दाल अच्छे से गल जाएगी और यहाँ पे इसका जो टेक्सचर देखिए बिल्कुल फ्लोइंग है, ना गाढ़ी है ना पतली है। तो अब हम मिक्स वेज बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे तेल। तेल आप अपनी चॉइस के हिसाब से सरसों का तेल या रिफाइंड का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने बीन्स, शिमला मिर्च और गाजर डाल दिया है। तो यहाँ पे आपको ना अब हाई फ्लेम करके इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेना है। इतने में जो सब्ज़ी है ना बहुत अच्छे से पक जाती है। मीडियम फ्लेम पर ना पकाएं इसे। सब्ज़ी आप हल्की सी क्रंची रखें, बहुत ज़्यादा आपको इसे मैसे नहीं करना है। तो तीन से चार मिनट में ना आपकी सब्ज़ी बहुत अच्छे से फ्राई हो जाती है। तो यहाँ पे अब हम इसे निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा आपको इसे ओवर कुक नहीं करना है, क्योंकि हमने इसे पतले पतले स्लाइस में कट किया है तो बहुत ही जल्दी ये फ्राई होकर तैयार हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए तेल बचा हुआ है, तो इस तेल में ही आपको यहाँ पे डाल देना है भिंडी को। तो भिंडी भी मैंने यहाँ बहुत ज़्यादा यूज नहीं किया है। सूखी सब्जी में भिंडी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। इसको भी हाई फ्लेम पे हम भून लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। तो यहाँ पे इस तरीके से भिंडी अच्छे से फ्राई हो जाती है। यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मैंने तेल यूज नहीं किया सब्जियों में। अगर मेहमान वगैरह आते हैं तो हमें इतना तेल तो लगता ही है अच्छी तरह से खाना बनाने के लिए। आप चाहें तो तेल की जो क्वान्टिटी है आप अपनी चॉइस के हिसाब से कम भी कर सकते हैं या फिर आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम भिंडी को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई में बिल्कुल भी तेल बचा हुआ नहीं है, तो आप इसमें थोड़ा सा और तेल डाल दीजिए, दो चम्मच के लगभग। तेल को अच्छे से आपको गर्म कर लेना है, नहीं तो सब्जी का टेस्ट में ना सरसों का तेल का जो कच्चापन का टेस्ट आता है वो अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे तेल को अच्छे से धुआंधार गर्म होने दीजिए, उसके बाद ही आपको सब्जियों को डालना है। तो यहाँ पे मैंने गोभी को भी फ्राई कर लिया है। यहाँ पे हम थोड़ा सा मटर भी डाल देंगे। इसको भी आपको अच्छे से फ्राई करना है इस स्टेज तक, जब तक ये जो गोभी है ना इसमें हल्का सा रेडनेस ना आ जाए। और यहाँ पे मैंने डाल रही हूँ दो बॉईल किए हुए आलू। आलू को अच्छे से बॉईल कर लिया था वो डाल दिया। आपको यहाँ पे फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, आप ऐसे भी डाल सकते हैं, पर फ्राई करते हैं ना तो इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा आ जाता है। तो मैंने यहाँ पे लास्ट स्टेज पे डाल के इसको भी हल्का सा रेडनेस आने तक फ्राई कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए सारी सब्जियाँ बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा और हम तेल डाल देंगे। देखिए मैंने एक से डेढ़ चम्मच ही डाला है, बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। और जो हमने मसाले पहले निकाला हुआ था ना वो आपको यहाँ पे मसाले को ऐड कर देना है। आप चाहें तो इस स्टेज पे तेल को नहीं भी डालिए, बिना तेल डाले ही आप इसमें मसाले को एक बार अच्छी तरह से भून लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मसाले को मैंने अच्छी तरह से एक बार फिर से फ्राई कर लिया है। मसाला हमारा बहुत अच्छे से पक गया है। तो इसमें आपको यहाँ पे सारी सूखी सब्जी जो हमने फ्राई किया उसको डाल देना है। एक बार इस तरीके से ये सब्जी बनाइएगा, बहुत ज़्यादा बढ़िया बनती है और एक मेहनत में ही आपका ये दोनों सब्जियों के लिए मसाले बनके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे पानी वगैरह नहीं डालना है, बस हल्का सा मैं यहाँ पे तीन से चार चम्मच पानी ऊपर से छिड़क दूँगी, जिससे जो ये सब्जी है ना वो जलेंगी नहीं। तो वही कटोरी लिया है जिसमें मैंने मसाले निकाले थे, उसी में पानी डाल के मिक्स करके इसमें मैंने ऐड कर दिया है। अच्छी तरह से मिक्स करके इसे आपको ढक के पकाना है तीन से चार मिनट के लिए।
जब तक ये पकता है ना, तब तक मैंने यहाँ क्या किया है कि दो गिलास चावल मैंने अच्छी तरह से धो करके यहाँ पे भिगो, भिगोने के लिए छोड़ दिया है। तो यहाँ पे ज़रूर चावल के भिगोइए, तब आपका जो चावल है ना बहुत ही खिला खिला और टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे सब्जी को पकने के बाद आपको यहाँ पे पनीर ऐड कर देना है। थोड़ा सा मैं पनीर ऐड कर रही हूँ बारीक चॉप करके, और यहाँ पे हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट में ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है, क्योंकि हमने सब्जियों को अच्छी तरह से फ्राई किया है। या फिर आप इसे तब तक पका लीजिए जब तक कि आपकी सब्ज़ी अच्छे से पक ना जाए। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी सब्ज़ी जली नहीं है, बहुत अच्छे से पक गई है। तो इसे आपको निकाल लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए, इससे इसका टेस्ट और जो लुक है ना बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाता है। तो यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा हम गरम मसाला ऐड कर देंगे। और अगर आप यहाँ पे थोड़ा टेस्ट कर सकते हैं, अगर नमक की क्वांटिटी कम लगे तो आप यहाँ पे नमक मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। पर ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनी हुई थी, इसमें नमक मिर्च कुछ भी ऐड करने की हमें ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप यहाँ पे नमक मिर्च और एडजस्ट कर सकते हैं। तो हमारी यहाँ सूखी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है थोड़ा सा तेल, इसमें मैं डाल रही हूँ जीरा, यहाँ पे राई डाल देंगे। यहाँ पे हम दाल को फ्राई कर रहे हैं, इसमें हम सूखी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। इसके साथ ही आपको हींग डाल देना है। यहाँ पे जीरे और राई को अच्छी तरह से आप क्रैकल कर लीजिए जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए। इसके बाद थोड़ा सा मैं करी पत्ता डाल रही हूँ, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर दाल में आपको करी पत्ता नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक छोटे साइज के प्याज को बारीक चॉप करके डाल रही हूँ। यहाँ पे आपको प्याज को अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि प्याज का जो कच्चापन होता है वो ख़त्म ना हो जाए। तो यहाँ पे हल्का सा गुलाबी कलर का आपको उसे कर लेना है, यानी ट्रांसपेरेंट सा हो जाए, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन आप ना करें। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटे साइज का टमाटर, और यहाँ पे आपको इसको अच्छी तरह से भून लेना है एक से दो मिनट के लिए। टमाटर को हम बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे, क्योंकि जब दाल में टमाटर दिखता है ना तो बहुत बढ़िया लगता है। थोड़ा सा मैं धनिया का पाउडर डाल रही हूँ और यहाँ पे मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। यहाँ पे और ज़्यादा मसाले आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सी ये दाल बहुत ज़्यादा बढ़िया बनती है। मसाले को आपको अच्छी तरह से भून लेना है। इसके बाद आपको इसमें दाल ऐड को ऐड कर देना है। अगर आपको लगे कि दाल आपका बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो रहा है तो यहाँ पे आप गर्म पानी ऐड करें, ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज ना करें। तो यहाँ पे दाल को डालने के बाद आपको बस इसे मिक्स कर लेना है, बहुत ज़्यादा आपको नहीं पकाना है, नहीं तो दाल जो है बहुत ज़्यादा मैसी से हो जाते हैं। तो बस आपको यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है। तो बहुत ही डिलीशियस सिंपल सी हमारी दाल बनके तैयार हो गई है, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। तो इस दाल की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए अब हम पूरी के लिए आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार कप आटा ले लिया है। यहाँ पे आप चाहें तो सिंपल पूरी भी बना सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा मसाला वाला पूरी बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने नमक डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया का पाउडर, अजवाइन, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, और यहाँ पे हम डालेंगे कसूरी मेथी। इससे ना पूरी में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। शादी वगैरह में अक्सर आपने देखा हो कि जो पूरी खाते हैं ना उसमें कसूरी मेथी ज़रूर पड़ा होता है, तो आप इसे डाल कर बनाइएगा।
यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा आटा तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। आपको यहाँ पे अच्छा सा तैयार कर लेना है डो को। यहाँ पे हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, तब तक हम चावल बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल। यहाँ पे हम जीरा राइस बना रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने जीरे की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, इससे टेस्ट अच्छा आता है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसकी क्वांटिटी हाफ भी कर सकते हैं। जीरे को अच्छे तरह से आपको क्रैकल करना है। मैंने यहाँ पे दो छोटी इलायची, तेज़पत्ता और लौंग डाल दिया है। इसको आपको तब तक भून लेना है जब तक इसका कलर ऐसे ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो यहाँ पे ब्राउन कलर का हो गया है, तो मैंने यहाँ पे चावल को डाल दिया है। पानी के साथ ही मैंने डाला है। दो गिलास चावल के लिए मैंने यहाँ पे ढाई गिलास पानी डाला है। बासमती चावल मैंने यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है और यहाँ पे हम गैस लीड को बंद कर देंगे और यहाँ पे आपको हाई फ्लेम पे दो विशल आने तक आपको इसे उबाल लेना है। सिंपल सी राइस की रेसिपी है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है इस कॉम्बो के साथ। तो यहाँ पे देखिए चावल बहुत ज़्यादा परफेक्ट बने हुए हैं, खिले खिले से, बिल्कुल भी ये गीले नहीं हुए हैं। तो यहाँ पे एक बार इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए और फिर आप इसमें चाहे तो कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं, इससे इसका लुक बहुत ज़्यादा बढ़िया आ जाता है। और यहाँ पे हम फिर इसे लीड से कवर कर देंगे ताकि जो चावल है वो ठंडे भी ना हो और अच्छे तरह से ये सेट भी हो जाए। तो इसे हम ढक के इसको आपको छोड़ देना है। तब तक हम यहाँ पे raita बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कप दही। दही बहुत ज़्यादा खट्टी मत लीजिएगा। यहाँ पे अच्छे तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ खीरा। आधे खीरे को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे बूंदी का raita बना सकते हैं। मैं यहाँ पे नॉर्मल गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो मैं यहाँ पे खीरे की raita बना रही हूँ। धनिया डाल दिया है। एक हरी मिर्च को बारीक चॉप करके डाला है। यहाँ पे डाल देंगे सफ़ेद नमक, थोड़ा सा आप डालिए। इसके साथ ही थोड़ा सा मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ और इसमें काला नमक डाल दिया है। भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे और यहाँ पे आपको डालना है raita मसाला। सिंपल से ये raita है लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है तो फ्रेश पुदीना कट करके डाल दीजिए, या फिर आप ऐसे सूखा ड्राई पुदीना होता है ना वो आप डाल दीजिए, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही डिलीशियस खीरे का raita भी बनके तैयार हो चुका है। तो इसको हम फ्रिज में रख देंगे जिससे हल्का सा चिल्ड हो जाए तो खाने में बहुत ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो यहाँ पे देखिए जो आटा है वो भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब आपको इसकी पूरी बना लेनी है। तो हल्का सा छोटा सा लोई लेना है। यहाँ पे हम इसमें सूखा आटा नहीं लगाएंगे, यहाँ पे हम रिफाइंड ऑयल लगाएंगे और इसको आपको बहुत ही अच्छे से बेल लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। तो इस तरीके से आपको सारी पूरियों को बेल के तैयार कर लेना है, जिससे आपको फ्राई करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पे गरम तेल में आपको इन पूरियों को डालना है और हाई फ्लेम पे ही आपको पूरियों को तलना है जब तक कि ना दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन कलर की ना हो जाए। तो यहाँ पे पूरी को कभी भी वाइट कलर का आप ना निकालें, क्योंकि ठंडी होने के बाद ये और ज़्यादा वाइट दिखने लगती है, कच्ची सी। तो यहाँ पे ब्राउन कलर का करेंगे ना तो देखने में भी और खाने में पूरी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे देखिए पूरी भी बन के तैयार हो गई है। तो हमने यहाँ पे थाली बना के तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे हम सर्व कर लेंगे।
इस थाली की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। और यहाँ पे जिस तरीके से मैं, मैंने बताया ना कि एक मसाला बनाएंगे उसमें आप दोनों सब्जियों को इंस्टेंट बना के तैयार कर सकते
हैं। तो यहाँ पे मैंने दाल, खीरा और यहाँ पे रायते को सर्व कर देंगे, साथ ही सैलेड रख देंगे और यहाँ पे हम पूरी को सर्व कर देंगे। साथ में हम पापड़ को फ्राई करके रख देंगे। तो यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा अचार भी रख सकते हैं। तो यहाँ बहुत ही कॉम्बो हमारा टेस्टी खाना बनकर तैयार हो गया है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.